दोस्तों, अगर आपको भी सुबह जगने के लिए alarm लगाना पड़ता है और आप भी मेरी तरह आलसी हैं तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रविशंकर पाठक और आप देख रहे हैं my primary solution. दोस्तों, मुझे अगर सुबह 6 बजे जगना हो तो मैं अपने फ़ोन में 5 बार alarm लगाता हूं और आप में से ही बहुत से लोग होंगे जो सुबह 6 बजे जगने के लिए 10 बार alarm लगाते होंगे। आप कितने बार alarm लगाते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं आपके सभी कमेंट्स को पढ़ूंगा। आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको अगर सुबह 6 बजे जगना हो, 5 बजे जगना हो या 4 बजे जगना हो तो आप अपने फ़ोन में कितने बार alarm लगाएंगे। ठीक है, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों, ये वीडियो जो है वो महा आलसियों के लिए है। अब अगर आपको अपने फ़ोन में सुबह जगने के लिए 5 बार alarm लगाना हो तो पहले एक बार लगाएंगे, फिर 2 बार लगाएंगे, फिर 3 बार लगाएंगे, फिर 4, 5, 6 इस तरह से लगाएंगे। पहले लगाएंगे, अगर आपको सुबह 6 बजे जगना हो तो पहला alarm होगा 6 बजे का, फिर दूसरा alarm होगा 5:55 पर, फिर तीसरा होगा 5:50 पर, फिर 45 मिनट, फिर 40 मिनट, 35, 30, 25, इस तरह से आप alarm लगाएंगे या 2-2 मिनट की गैपिंग देंगे। तो आपको एक एक alarm को लगाना पड़ेगा। लेकिन अगर मैं कहूँ कि मैं आपको एक ऐसा एप्लीकेशन बताऊंगा जो आपको एक ही बार में सारा alarm सेट कर देगा। अगर आपको सुबह 6 बजे जगना है तो आप एक क्लिक करेंगे और आपका alarm सेट हो जाएगा कि आपका alarm 6 बजे भी बजेगा, 5:58 पर बजेगा, फिर 5:56 पर बजेगा, फिर 5:54 पर बजेगा, फिर 5:52 पर बजेगा। और इतने बार में तो भाई कोई भी जग जाएगा, मैं भी जग जाता हूँ। 6 से 8 बार में मैं भी जग जाता हूँ। ठीक है, तो इसके लिए देखिए सिंपली आपको जाना होगा प्ले स्टोर में, और मेरे लिए यह एप्लीकेशन बहुत ही अच्छा है। अब आपके लिए कैसा है आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो सबसे पहले आपको जाना होगा प्ले स्टोर में और प्ले स्टोर में जा करके एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा जिसका नाम है वन क्लॉक alarm क्लॉक। बहुत ही कमाल की एप्लीकेशन है। तो इस एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड करने के बाद इस एप्लीकेशन को ओपन कर देना। इसका नाम और आइकन अच्छे से आप देख लीजिएगा क्योंकि इसी एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद इसको ओपन कीजिए। ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर देखिए ऊपर राइट साइड में कॉर्नर में आपको सेटिंग का एक आइकन दिखाई देगा, तो इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर बस एक बार सेटिंग करनी है। ठीक है, मैं जो जो सेटिंग बताऊंगा आपको उस सेटिंग को एक बार करना है सिर्फ। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है नंबर ऑफ अलार्म्स, इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर पूछ रहा है कि अगर आपको सुबह जगना है या शाम को जगना है या रात को जगना है, कभी भी जगना है तो आपके फ़ोन में कितनी बार alarm बजेगा तो आप जग जाएंगे। मैं 6 बार से कम में नहीं जगने वाला हूँ, तो यहाँ पर 6 बार सेलेक्ट कर ले रहा हूँ। आप कितने बार में जगेंगे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। ठीक है, इसके बाद देखिए मिनट बिटवीन अलार्म्स, दो alarm के बीच में कितने मिनट की गैपिंग होना चाहिए, मतलब कि पहला alarm बजा, इसके बाद जो दूसरा alarm बजेगा उसके बीच में कितने मिनट की गैपिंग होनी चाहिए। तो यहाँ पर मैं 2 मिनट का गैप रखूँगा, 3 मिनट का नहीं रखूँगा। नहीं तो पता चला कि एक alarm बजा तब तक फिर नींद आ गई, फिर दूसरा बजा फिर नींद आ गई। तो 2 मिनट का गैप रखूँगा, क्योंकि पहला alarm बजेगा तो कम से कम 1 मिनट बजेगा और फिर दूसरा alarm बजेगा 1 मिनट के बाद, तो 6 बार के बजने में तो कोई भी जग जाएगा। <laughs> ठीक है, तो देखिए यहाँ पर रिंग टोन है, तो आप इनमें से सुन लीजिएगा कौन सा रिंगटोन आपको पसंद है, या आपके फ़ोन में अगर रिंगटोन होगा, कोई टोन होगा, कोई म्यूज़िक होगा तो उसको भी लगा लीजिएगा। यहाँ पर देखिए एक गाना है मेरे पास, भोजपुरी है, ठीक है, इसको भी मैं सेलेक्ट कर सकता हूँ, आप समझ गए होंगे कौन सा गाना है, ठीक है। तो यहाँ से अपना रिंगटोन सेलेक्ट कर लीजिएगा, बस आपका काम हो गया। अब आपको बैक आ जाना है। अब मुझे सुबह 6 बजे जगना है, ठीक है। तो यहाँ देखिए प्लस के साइन पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर लिखिए 6, 12 लिखा हुआ है, 12 बज रहा है AM, रात के 12 बज रहे हैं। तो आपको क्या करना है यहाँ पर 6 और बस आपका AM है, देखिए AM रखना है आपको, ठीक है, PM नहीं रखना है, AM रखना है। तो यहाँ पर आपको बस AM कर देना है और कर देना है डन। तो यहाँ पर देखिए आपका alarm लग चुका है। पहला alarm है 5:50 पर, दूसरा है 52 minute, 54 minute, 56 minute, 58 minute और 6 बजे। तो यहाँ पर 6 बार alarm बजेगा तो आप जग ही जाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ भी फेसबुक व्हाट्सएप पर शेयर कर दीजिए। अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बताइएगा, और आपको वीडियो कैसी लगी आप मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई इस वीडियो के नीचे लाल कलर में लिखा होगा सब्सक्राइब, उस पर क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और उसके बाजू में आपको एक छोटा सा घंटी का आइकन दिखाई देगा, उस पर भी क्लिक करके आप उसको ऑन कर दीजिएगा। So thanks for watching, bye bye, take care.